हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Study Nonstop चैनल पर। दोस्तों, ये General Science Practice Set का ग्यारहवां पार्ट है और इसमें हम लोग General Science की 25 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और सभी क्वेश्चंस Railway के पिछले एग्जाम से पूछे जा चुके हैं किसी न किसी एग्जाम में। तो सारे क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन ठंडे या गर्म पानी के साथ अपक्रिया नहीं करती है? तो इस क्वेश्चन के लिए अगर आपको रिएक्टिविटी सीरीज पता होगी तो आप इस तरह का क्वेश्चन आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। यहाँ पे रिएक्टिविटी सीरीज मैंने दी हुई है और इसकी शॉर्ट ट्रिक मैंने यहाँ पे दी है जिसके द्वारा आप इसको आसानी से याद रख सकते हैं। तो इसमें सबसे ऊपर जो है वो है पोटेशियम, फिर है सोडियम, फिर कैल्शियम, फिर मैग्नीशियम, फिर है एल्यूमिनियम, जिंक और आयरन, फिर लेड है, फिर हाइड्रोजन, फिर कॉपर और फिर जो है मरकरी है, फिर अर्जेंटम यानी कि चांदी और ऑरम यानी कि गोल्ड। इसकी शॉर्ट ट्रिक है काशीनाथ का माली आलू जरा फीके पकाता है, कौन है आगे आओ। तो इस ट्रिक से आप इसको आसानी से याद रख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे जो सबसे ऊपर की धातुएं हैं, जो शुरू की तीन धातुएं हैं, ये सबसे ज़्यादा रिएक्टिव होती हैं, तो ये जो है ठंडे जल के साथ भी क्रिया कर लेती हैं। और उसके बाद जो है मैग्नीशियम है, तो ये उतनी रिएक्टिव नहीं होती है और ये ठंडे जल के साथ क्रिया नहीं करती, बल्कि ये गर्म पानी के साथ क्रिया कर लेती है। और उसके बाद जो तीन धातुएं हैं एल्यूमिनियम, जिंक और आयरन, तो ये उससे भी कम रिएक्टिव होती हैं, तो ये गर्म पानी के साथ भी क्रिया नहीं करती हैं, ये भाप के साथ क्रिया कर लेती हैं, ठीक है। और इसके नीचे जो धातुएं हैं ये बहुत ही कम रिएक्टिव होती हैं और ये पानी के किसी भी रूप के साथ क्रिया नहीं करती हैं। तो यहाँ पे क्या पूछा गया, कौन ठंडे या गर्म पानी के साथ अपक्रिया इसमें से नहीं करेगा? तो कैल्शियम, सोडियम और पोटेशियम ये तो ऊपर की तीनों धातुएं हैं, तो ये सब बहुत रिएक्टिव होती हैं, तो ये तो जल के साथ क्रिया कर लेंगी ठंडे जल के साथ। लेकिन एल्यूमिनियम जो है ठंडे या गर्म पानी के साथ नहीं क्रिया करेगा, ये किसके साथ करेगा? तो ये भाप के साथ क्रिया करेगा। तो यहाँ पे ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृद्धि हार्मोन कार्य करता है। तो वृद्धि हार्मोन यानी कि ग्रोथ हार्मोन, इसको शॉर्ट में जीएच कहते हैं, ग्रोथ हार्मोन। और ये जो है वृद्धि में सहायक होता है शरीर की, चाहे वो मांसपेशियों की वृद्धि हो चाहे वो अस्थियों की वृद्धि हो। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, हमेशा विकास प्रोत्साहक के रूप में कार्य करता है। ये कहाँ से स्रावित होता है? तो ये स्रावित होता है पीयूष ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि से स्रावित होता है। पीयूष ग्रंथि कहाँ पाई जाती है? तो ये हमारे मस्तिष्क में पाई जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये छोटा सा होता है मटर के दाने के बराबर, लेकिन इसको मास्टर ग्लैंड भी कहते हैं, मास्टर ग्रंथि। क्यों कहते हैं? क्योंकि ये अन्य कई शरीर की ग्रंथियों को कंट्रोल करता है, इसीलिए इसको मास्टर ग्लैंड कहते हैं। और इसी से जो है ये ग्रोथ हार्मोन स्रावित होता है। और ये कम या ज़्यादा स्रावित होने पर क्या समस्याएं होती हैं? तो जब ये बच्चों में ज़्यादा स्रावित हो जाता है, छोटे बच्चों में अगर ये ज़्यादा स्रावित हो जाए तो एक बीमारी हो जाती है भीमकायता।
भीमकायता इसमें जो है शरीर की लंबाई, बच्चे जो है बहुत तेज़ी से लंबे होते हैं और बहुत लंबे हो जाते हैं, मतलब शरीर जो है तेज़ी से वृद्धि करता है बहुत ज़्यादा। और अगर ये बड़ों में बड़ों में अगर यही ज़्यादा स्रावित हो जाए तो कुरूप भीमकायता हो जाती है। कुरूप भीमकायता, इसमें लंबाई नहीं बढ़ती है। कुरूप भीमकायता में लंबाई तो नहीं बढ़ पाती है क्योंकि बड़े होने के बाद लंबाई नहीं बढ़ती है। तो क्या होता है, इसमें शरीर मोटा हो जाता है और भद्दा सा हो जाता है, मोटा चौड़ा, और चेहरा भी जो है भद्दा सा हो जाता है। तो इसको कहते हैं कुरूप भीमकायता। और अगर इसका कम स्राव होता है, ज़्यादा स्राव से तो भीमकायता हो जाती है, कम स्राव से क्या होता है, तो कम स्राव से बौनापन हो जाता है। ठीक है, कम स्राव से क्या होगा, बौनापन हो जाएगा। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन है, एक पौधे में क्या एक बीज के रूप में परिवर्तित हो जाता है? तो पौधे में बीज के रूप में क्या परिवर्तित हो जाता है, तो बीजांड या इसको बीजाणु कहते हैं। तो ये जो है बाद में बीज के रूप में परिवर्तित हो जाता है। ये किसमें होता है, तो स्त्री केसर, जिसको पिस्टिल कहते हैं, पिस्टिल या स्त्री केसर में होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो बीच वाला पोर्शन है ये स्त्री केसर है। ठीक है, तो इसमें सबसे नीचे जो है क्या होता है, ओवरी या अंडाशय, तो इसको अंडाशय कहते हैं। इसी में जो है बीजांड भरे होते हैं और यही आगे चल करके क्या बन जाते हैं, बीज बन जाते हैं। और अंडाशय ये वाला जो है ये क्या बन जाता है, तो ये ज़्यादातर फल बन जाता है। ठीक है, और ऊपर जो है सबसे क्या है, तो ऊपर जो है स्टिग्मा, जिसको वर्तिकाग्र कहते हैं, और ये स्टाइल है जो बीच वाला, बीच वाली पाइप है, इसको क्या कहते हैं, वर्तिका कहते हैं। ठीक है, और बाकी ये सब क्या है, तो ये जो है पुंकेसर है। इसमें सबसे ऊपर क्या है, एंथर यानी कि परागकोश, और नीचे जो है क्या है, ये है फिलामेंट, इसको पुतंतु या फिलामेंट कहते हैं। ठीक है, और ये क्या है, परागकोश, जिसमें परागकण चिपके होते हैं। और पूरे पोर्शन को क्या कहते हैं, इसको पुंकेसर कहते हैं, पुंकेसर या स्टेमन। ठीक है, और नीचे जो है ये, ये दोनों क्या है, तो ये दोनों जो है सेपल्स हैं, या इसको बाह्य दल कहते हैं, बाह्य दल। और बाकी ये जो कलरफुल पंखुड़ियाँ होती हैं ये क्या कहलाती हैं, तो ये जो है दल कहलाती हैं, दल कहलाती हैं, या इसको पेटल्स कहते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, यदि एक तार से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा आई है और एक इलेक्ट्रॉन का आवेश ई है, तो टी सेकेंड में प्रवाहित होने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या को किसके माध्यम से निर्धारित किया जा सकता है? तो जो करंट होता है आई, ये जो है किसके बराबर होता है, तो ये क्यू अपॉन टी के बराबर होता है। क्यू यानी कि आवेश और टी यानी कि समय। तो जब एक कूलाम आवेश एक सेकंड में प्रवाहित होता है तो ये एक एम्पियर विद्युत धारा के बराबर होता है। ठीक है, और क्यू जो है किसके बराबर होता है, तो क्यू जो है एन इंटू ई के बराबर होता है। एन क्या है, एन है इलेक्ट्रॉनों की संख्या, इलेक्ट्रॉनों की संख्या को एन से प्रदर्शित करते हैं। और ई क्या है, तो एक इलेक्ट्रॉन पर चार्ज, एक इलेक्ट्रॉन पर जितना आवेश होता है, जितना चार्ज होता है, उसको ई से प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, और एक इलेक्ट्रॉन पर चार्ज कितना होता है? तो एक इलेक्ट्रॉन पर चार्ज होता है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. तो इसको भी आप याद रखिएगा, ये भी पूछा जाता है, एक इलेक्ट्रॉन पर चार्ज कितना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे Q जो है किसके बराबर है? एन ई के बराबर है। तो Q की जगह हम एन ई लिख सकते हैं यहाँ पे, एन ई, ठीक है, I equal to N E upon T. और हमें निकालना है कि इलेक्ट्रॉनों की संख्या को किसके माध्यम से निर्धारित किया जाता है। तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या यानी कि एन हमें बताना है कैसे हम निकालेंगे। तो एन इक्वल टू क्या हो जाएगा? आई और ई जो है बटे में हो जाएगा और टी जो है ऊपर मल्टीप्लाई में हो जाएगा, ठीक है। तो I T upon E इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, पीएच मान में सात से चौदह में हुई वृद्धि किसका प्रतिनिधित्व करती है? तो पीएच मान, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है, पीएच मान। इसकी खोज किसने की थी? तो सोरेनसन नाम के साइंटिस्ट ने की थी, सोरेनसन नाम के साइंटिस्ट ने इसकी खोज की थी। और ये एक से लेकर के चौदह तक होता है, एक से लेकर के चौदह तक होता है। बीच में क्या होता है? सात, सात जिसका भी पीएच मान होता है तो वो विलयन कैसा होता है? उदासीन होता है, न्यूट्रल होता है। और शुद्ध जल हो गया और लवण हो गए तो ये जो है उदासीन होते हैं, ठीक है। और सात से हम जितना कम जाते हैं, सात से जितना हम एक की तरफ जाएंगे, छः पाँच चार तीन दो इस तरह से, तो जितना हम एक की तरफ जाएंगे इधर की ओर, उतना ही हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता बढ़ती जाती है और वो विलयन कैसा होता है? उतना ही ज़्यादा अम्लीय होता है जितना हम एक की तरफ जाएंगे, ठीक है। और सात से जितना हम चौदह की तरफ जाएंगे तो उसमें ओ एच निगेटिव आयनों की सांद्रता जो है बढ़ती जाएगी और वो विलयन कैसा होगा? क्षारीय होता जाएगा। तो यहाँ पे दिया गया है सात से चौदह में हुई वृद्धि, तो सात से चौदह हम जाएंगे तो क्या होगा? वो विलयन क्षारीय होता जाएगा, यानी कि ओ एच निगेटिव आयनों की सांद्रता बढ़ती जाएगी। तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, ऐसी कौन सी धातु ऑक्साइड है जो अम्लों के साथ साथ क्षारों के साथ भी प्रतिक्रिया करती है? तो ज़्यादातर धातु ऑक्साइड जो होती हैं वो कैसी होती हैं? तो धातु ऑक्साइड यानी कि मेटल ऑक्साइड जो है क्षारीय होती हैं, ज़्यादातर क्षारीय होती हैं और ये अम्ल के साथ क्रिया करती हैं और क्या बनाती हैं? लवण और जल बनाती हैं। लेकिन कुछ धातुएं जो होती हैं, कुछ धातुओं की ऑक्साइड जो होती हैं वो अम्ल और क्षार दोनों से क्रिया कर लेती हैं, उनको कहते हैं उभयधर्मी ऑक्साइड। उनको क्या कहते हैं? उभयधर्मी या एम्फोटेरिक ऑक्साइड कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, एम्फोटेरिक ऑक्साइड। और इसके उदाहरण कौन कौन से हैं? तो A L two O three यानी कि एल्युमिनियम ऑक्साइड और इसके अलावा जिंक ऑक्साइड, ठीक है। ये दोनों जो है उभयधर्मी ऑक्साइड के उदाहरण हैं। अगला क्वेश्चन है, एक प्रसारण केंद्र इकहत्तर into ten to the power four hertz की आवृत्ति और three into ten to the power eight metre per second की गति के साथ तरंगों को प्रसारित करता है, तो तरंगों का तरंग दैर्ध्य क्या होगा? तो यहाँ पे फ्रीक्वेंसी दी गई है, आवृत्ति, और इसके अलावा जो है स्पीड दी गई है तरंग की।
और तरंग दैर्ध्य यानी कि लैम्डा बताना है हमें, ठीक है। तो जो तरंग की स्पीड होती है वो लैम्डा इंटू फ्रीक्वेंसी के बराबर होती है, यानी कि तरंग दैर्ध्य गुणे आवृत्ति के बराबर होती है। और हमें निकालना क्या है, तरंग दैर्ध्य। तो तरंग दैर्ध्य क्या हो जाएगी, स्पीड अपॉन फ्रीक्वेंसी हो जाएगी। स्पीड कितनी दी गई है, तो स्पीड दी गई है three into ten to the power eight metre per second और फ्रीक्वेंसी है seventy one into ten to the power four hertz. और यहाँ पे ten to the power four है, ये ऊपर जाएगा तो इसको अगर ऊपर ले जाएंगे तो ten to the power minus four हो जाएगा और एट में से चार जाएगा तो बचेगा ten to the power four. तो यानी कि यहाँ पे हम लिख सकते हैं three into ten to the power four बटे सेवेंटी वन, ठीक है। और इसको हम थ्री को टेन टू the power four से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री के बाद चार जीरो लगा देंगे बटे सेवेंटी वन। इसको आप जो है सॉल्व करिएगा, चार जीरो यहाँ पे लगेगा तो सॉल्व करिएगा इसको इकहत्तर से आप काटेंगे तो ये four twenty two point five metre आ जाएगा, ठीक है। Four twenty two into five metre ये आ जाएगा तरंग दैर्ध्य। तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कार्बन का अपर रूप नहीं है? तो अपर रूप यानी कि एलोट्रोप। तो अपर रूप क्या होते हैं, ये एक ही तत्व के बने होते हैं लेकिन इनकी संरचना और गुण अलग अलग होते हैं, उनको क्या कहते हैं, अपर रूप कहते हैं। तो ग्रेफाइट और ये फुलेरीन है, बकमिंस्टर फुलेरीन और हीरा, ये तीनों जो है कार्बन के अपर रूप होते हैं, ठीक है। इनका सभी का फॉर्मूला क्या होगा, सी ही होगा, लेकिन इनकी संरचना अलग होगी, यानी कि इनके जो एटम होंगे वो अलग अलग तरीके से आपस में बंधे होंगे, ठीक है। तो इसलिए इनको क्या कहते हैं, अपर रूप कहते हैं कार्बन का। लेकिन यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड है सी ओ टू, तो ये क्या है, ये कार्बन का यौगिक है, अपर रूप नहीं होगा ये ये कार्बन का कंपाउंड है क्योंकि इसमें कार्बन भी है और इसमें जो है ऑक्सीजन भी है। लेकिन जो अपर रूप होते हैं वो केवल कार्बन से बने होते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, कौन सा नहीं है, तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा लैंगिक और अलैंगिक दोनों रूपों से उत्पन्न है? तो जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा हाइड्रा। हाइड्रा जो होता है इसमें लैंगिक प्रजनन भी होता है और अलैंगिक प्रजनन भी होता है। ज़्यादातर अलैंगिक प्रजनन होता है ज़्यादातर, और किस तरह से होता है तो बडिंग के द्वारा होता है। इसमें आप देख सकते हैं ये जो है हाइड्रा है, तो इसमें छोटा सा एक बड निकलता है, बड निकलता है यानी कि एक अंकुर निकलता है, और ये बड़ा होता है बाद में और बड़ा होता है और ये बाद में अलग होकर के नया हाइड्रा बन जाता है, ठीक है। तो इस विधि को क्या कहते हैं, बडिंग या मुकुलन कहते हैं, और ये अलैंगिक प्रजनन का एक प्रकार है। तो ज़्यादातर अलैंगिक प्रजनन होता है, लेकिन कभी-कभी वातावरणीय स्थिति अनुकूल नहीं होती है तो लैंगिक प्रजनन भी हाइड्रा में होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हाइड्रा। अगला क्वेश्चन है, लोहा जो कि गुणों में कोबाल्ट और निकल जैसा होता है, फिर भी लोहे को इन तत्वों से दूर रखा गया, ये किसकी कमियों में से एक था?
तो एक साइंटिस्ट थे न्यूलैंड्स, जिन्होंने तत्वों का वर्गीकरण किया था मेंडलीफ से पहले। ठीक है, सबसे पहले डोबरनियर ने किया था, डोबरनियर ने, फिर जो है मेंडलीफ ने किया था, फिर जो है न्यूलैंड्स ने किया था। तो न्यूलैंड्स के बाद हेनरी मोजले ने किया था, जिन्होंने आधुनिक आवर्त सारणी बनाई थी। तो न्यूलैंड्स ने क्या किया था, तो इन्होंने तत्वों को परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम में अरेंज किया था और ये बताया था कि हर आठवां तत्व अपने पहले तत्व से मैच करेगा, यानी कि आठवें तत्व की प्रॉपर्टी पहले तत्व की प्रॉपर्टी से मैच करेगी। तो इसी को कहते हैं अष्टक का नियम, ठीक है, जो कि न्यूलैंड्स के द्वारा दिया गया था। लेकिन इसमें बहुत सारी कमियां थीं, जैसे कि जो ये अष्टक नियम था ये फॉलो करता था केवल कैल्शियम तक, कैल्शियम के बाद ये रूल फॉलो नहीं होता था। और इसके अलावा इन्होंने कोबाल्ट और निकिल को एक साथ रखा था क्योंकि इनकी प्रॉपर्टी मैच करती थी, और लोहे की प्रॉपर्टी भी इन्हीं की तरह थी, कोबाल्ट और निकिल की तरह, लेकिन लोहे को अलग रखा था। तो इस तरह की कुछ कमियां थी जिसके कारण न्यूलैंड का अष्टक नियम जो है आगे सक्सेस नहीं हो पाया था। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी, न्यूलैंड्स का अष्टक नियम। अगला क्वेश्चन है, एक उत्तल लेंस को 10 सेंटीमीटर की फोकल लंबाई वाले एक उत्तल लेंस के मुख्य अक्ष पर रखा जाता है। यदि लेंस से वस्तु की दूरी 30 सेंटीमीटर है तो प्रतिबिंब कितनी दूर पर बनेगा। तो यहाँ पे दिया गया है एक उत्तल लेंस है, ठीक है, इसकी फोकस लंबाई कितनी है, तो फोकस लंबाई है 10 सेंटीमीटर, ठीक है, ये फोकस लंबाई हो गई 10 सेंटीमीटर। और ऑब्जेक्ट को कितनी दूर रखा जा रहा है, तो 30 सेंटीमीटर, पोल से 30 सेंटीमीटर दूर रखा जा रहा है ऑब्जेक्ट को। तो जितनी भी जिधर ऑब्जेक्ट रखा जाता है उधर की जो भी डिस्टेंस होती है वो हमेशा माइनस में ली जाती है। तो यानी कि u equal to u equal to क्या हो जाएगा, माइनस थर्टी सेंटीमीटर। और फोकस दूरी यानी कि फोकल लेंथ जो है ये प्लस में लिया जाएगा, जो राइट हैंड साइड की यानी जिधर ऑब्जेक्ट नहीं रखा जाता है उसके अपोजिट साइड जो डिस्टेंस होती है वो हमेशा प्लस में ली जाती है। तो एफ इक्वल टू क्या हो जाएगा, टेन सेंटीमीटर। और बताना है प्रतिबिंब कितनी दूर पर बनेगा, यानी कि v का मान हमें बताना है, ठीक है। तो इसके लिए लेंस का फॉर्मूला लगा देंगे। लेंस का फॉर्मूला होता है one upon F equal to one upon V minus one upon U, ठीक है। तो हमें निकालना क्या है, वन अपॉन वी निकालना है हमें। तो one upon V equal to क्या हो जाएगा, वन अपॉन एफ और माइनस वन अपॉन यू इधर आएगा इसकी तरफ तो प्लस में हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे वैल्यू पुट कर देंगे, वन अपॉन एफ की जगह क्या हो जाएगा, वन अपॉन टेन हो जाएगा, प्लस वन अपॉन यू की जगह क्या हो जाएगा, तो वन अपॉन माइनस थर्टी, ठीक है। यू की जगह माइनस रखेंगे क्योंकि ये माइनस में है, तो प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा।
तो यहाँ पे वन अपॉन टेन से वन अपॉन थर्टी को माइनस कर देंगे तो यहाँ पे थर्टी जो है एलसीएम हो गया और यहाँ थ्री माइनस वन यानी कि two upon thirty, two one जा टू, टू फिफ्टीन जा थर्टी, तो वन अपॉन फिफ्टीन आ गया वन अपॉन वी का मान। यहाँ पे लिख लेते हैं वन अपॉन वी क्या आ गया, वन अपॉन फिफ्टीन, तो वी क्या हो जाएगा, वी हो जाएगा फिफ्टीन सेंटीमीटर। इसी को उल्टा कर देंगे तो यही निकालना था वी यानी कि प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, तो पंद्रह सेंटीमीटर दूर बनेगा इधर कहीं पे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, यदि एक पौधे का समजीन यानी कि जीनोटाइप जो है स्मॉल टी टी और कैपिटल आर आर है तो समलक्षणी यानी कि फिनोटाइप क्या होगा। तो जीनोटाइप क्या होता है, ये जीन प्रारूप होता है, ठीक है, यानी कि जीन किस प्रकार का है। तो यहाँ पे दिया गया स्मॉल टी टी, तो स्मॉल टी टी का मतलब होता है शुद्ध बौना। तो ये जो पौधा होगा ये कैसा दिखाई देगा, शुद्ध बौना दिखाई देगा। अगर कैपिटल टी टी होता तो इसका मतलब होता शुद्ध लंबा, शुद्ध लंबा। और अगर एक कैपिटल टी है और एक स्मॉल टी है तो ये पौधा जो है जीनोटाइप इसका क्या होगा, कैपिटल टी और स्मॉल टी, लेकिन इसका जो फिनोटाइप यानी कि ये कैसा दिखेगा, तो ये जो है स्मॉल टी का जीन तो है इसमें, लेकिन ये दिखेगा नहीं। ये इसमें ये वाला जो लक्षण है कैपिटल टी वाला, ये प्रभावी लक्षण होगा और यही लक्षण दिखेगा। तो इसका फिनोटाइप क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे ये दिखने में कैसा होगा, कैपिटल टी टी जैसा ही होगा, तो यानी कि ये इसका फिनोटाइप हो जाएगा और जीनोटाइप ये हो जाएगा। तो यहाँ पे जो पूछा गया है small T T, small T T और कैपिटल आर आर, तो ये जो है दोनों स्मॉल है, तो यानी कि इसका जीनोटाइप जो है स्मॉल टी टी है और इसी तरह ही दिखेगा भी, यानी कि वो शुद्ध बौना होगा, शुद्ध बौना होगा, ठीक है। और यहाँ कैपिटल आर का मतलब क्या हो गया, गोल, राउंड, ठीक है। और यहाँ पे स्मॉल are का मतलब क्या हो गया, झुर्रीदार, ठीक है, रिंकल्ड। लेकिन इसमें दिखेगा कौन सा लक्षण, ये तो हो गया इसका जीनोटाइप, ठीक है। इसके जीन इस तरह से हैं, लेकिन इसमें स्मॉल वाला नहीं प्रकट होगा, बल्कि कैपिटल आर वाला लक्षण प्रकट होगा, ये प्रभावी होगा। तो ये दिखेगा कैसा, तो ये गोल ही दिखेगा, झुर्रीदार नहीं दिखेगा। तो यानी कि ये शुद्ध बौना दिखेगा और गोल दिखेगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, बौना और गोल। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, बौना और गोल। अगला क्वेश्चन है, यदि हम धावन सोडा की थोड़ी सी मात्रा लेते हैं और इसमें लगभग एक मिलीलीटर तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल मिलाते हैं तो हम क्या देखेंगे। तो धावन सोडा यानी कि वॉशिंग सोडा, इसका फॉर्मूला होता है N A two C O three, और इसमें जब हम हाइड्रोक्लोरिक एसिड मिलाते हैं यानी कि एच सी एल मिलाते हैं तो बनता है एन ए सी एल और साथ में वाटर बनता है और इसके अलावा कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है, तेज बुझबुझाहट के साथ ये गैस निकलती है। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा सी ओ टू गैस तेज बुदबुदाहट के साथ निकलती है, सी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमोनिया का अमोनिया का आणविक द्रव्यमान क्या होगा? तो अमोनिया इसका फॉर्मूला होता है एन एच थ्री। तो यहाँ पे जो है इसका मॉलिक्यूलर मास निकालेंगे। एन का जो है एटॉमिक मास कितना होता है? नाइट्रोजन का, तो नाइट्रोजन का होता है चौदह यू, और हाइड्रोजन का कितना होगा? तो हाइड्रोजन का वन यू होता है, लेकिन यहाँ पे तीन एटम है तो थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है, यानी कि चौदह प्लस तीन यानी कि सत्रह यू जो है ये आ जाएगा अमोनिया का आणविक द्रव्यमान। तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी अवतल दर्पण पर आपतन कोण का मान तीस डिग्री है तो परावर्तन कोण का मान क्या होगा? तो आपतन कोण और परावर्तन कोण क्या होते हैं? तो मान लीजिए ये अवतल दर्पण है, ठीक है, ये इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर है। तो मान लीजिए कोई किरण आती है दर्पण से टकराती है, ठीक है, तो इसको क्या कहते हैं? आपतित किरण कहते हैं। आपतित किरण, ये आपतित किरण है, जो किरण आती है वो आपतित किरण होती है, और एक काल्पनिक रेखा हम खींचते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर तक। तो सेंटर ऑफ कर्वेचर से जो हमने काल्पनिक रेखा खींची है उसके और आपतित किरण के बीच में जो कोण होता है उसको आपतित कोण कहते हैं, ठीक है, उसको क्या कहते हैं? आपतन कोण कहते हैं। तो ये दिया गया है तीस डिग्री, ठीक है, और जो आपतन कोण होता है परावर्तन कोण से, अब ये किरण जो है जो फोकस बिंदु है उससे होकर के जाएगी, परावर्तित होकर के, तो हमेशा आपतन कोण और परावर्तन कोण बराबर होता है। अगर ये तीस डिग्री है आपतन कोण तो परावर्तन कोण भी तीस डिग्री होगा, ठीक है, दोनों बराबर होंगे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मान लीजिए एक काल्पनिक ग्रह जिसका द्रव्यमान पृथ्वी के आधे के बराबर है और त्रिज्या एक तिहाई बराबर है, यदि पृथ्वी की सतह पर गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण जी है तो उस ग्रह पर गुरुत्वीय त्वरण क्या होगा? तो पृथ्वी का दिया गया है, पृथ्वी का मान लेते हैं द्रव्यमान, यहाँ पे पृथ्वी दी गई है तो पृथ्वी का द्रव्यमान हम मान लेते हैं एम है और उसकी त्रिज्या मान लेते हैं आर है, त्रिज्या मान लेते हैं आर है। तो ग्रेविटी जो है जी, ये किसके बराबर होती है? तो ये capital G M upon R square के बराबर होती है, ठीक है। कैपिटल जी क्या है? गुरुत्वाकर्षण नियतांक है, ये गुरुत्वाकर्षण नियतांक है जो कि सभी ग्रहों के लिए समान होता है, इसकी वैल्यू फिक्स्ड होती है। और एम क्या है? द्रव्यमान, और आर क्या है? त्रिज्या। तो ये हो गया पृथ्वी की ग्रेविटी। और जो काल्पनिक ग्रह है, काल्पनिक ग्रह का क्या दिया गया है? काल्पनिक ग्रह का दिया गया है द्रव्यमान पृथ्वी के आधे के बराबर है, तो यानी कि एम अपॉन टू हो जाएगा द्रव्यमान इसका, और त्रिज्या दिया गया है एक तिहाई के बराबर, यानी कि आर बटे तीन हो जाएगा। तो अब इसकी ग्रेविटी क्या होगी? ये तो हो गई पृथ्वी की, और इसकी ग्रेविटी क्या हो जाएगी? तो कैपिटल जी तो वही रहेगा, वो सभी के लिए समान रहता है, और द्रव्यमान एम अपॉन टू है बटे आर स्क्वायर, तो आर यहाँ पे आर बटे थ्री है तो आर बटे थ्री का स्क्वायर हो जाएगा। इसको हम लिख सकते हैं कैपिटल जी एम अपॉन टू और आर का स्क्वायर आर स्क्वायर हो जाएगा और थ्री का स्क्वायर नाइन हो जाएगा, ठीक है। और इसको हम ऐसे लिख लेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा, एम अपॉन टू और आर स्क्वायर बटे नाइन को ऊपर लाएंगे तो ये नाइन ऊपर हो जाएगा, आर स्क्वायर नीचे। अब इससे कंपेयर करते हैं तो जी से जी कैंसिल, एम से एम कैंसिल हो जाएगा, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल। तो यहाँ पे जो है अगर ये वन है तो ये कितना है नाइन अपॉन टू, ठीक है। तो यहाँ पे अगर पृथ्वी की ग्रेविटी जी है तो यहाँ पे क्या हो जाएगी नाइन अपॉन टू जी हो जाएगी। राइट आंसर हो जाएगा option B nine upon two G. Next question है, वैज्ञानिक वर्गीकरण यानी टैक्सोनॉमी, इसकी मूल इकाई क्या होती है? तो वर्गीकरण की इकाई क्या होती है? तो इसकी इकाई होती है जाति यानी कि स्पीसीज। इसमें सबसे ऊपर होता है किंगडम, जिसको कहते हैं जगत। सबसे ऊपर किंगडम यानी जगत होता है, फिर होता है फाइलम यानी कि संघ, फिर होता है क्लास यानी कि वर्ग होता है, उसके नीचे होता है ऑर्डर यानी कि गण होता है, और उसके नीचे होता है फैमिली यानी कि वंश, और फिर होता है जीनस, जीनस जिसको कुल कहते हैं हिंदी में, और उसके नीचे होता है स्पीसीज यानी कि जाति। तो ये जो है इनका क्रम होता है, सबसे ऊपर जो है जगत और सबसे नीचे जाति। तो जाति जो है ये मूल इकाई होती है, ठीक है, जाति है इसको स्पीसीज कहते हैं। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चूने के पानी में कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित करने पर यह दूधिया हो जाता है, ऐसा किसके निर्माण के कारण होता है? तो चूने का जो पानी होता है इसका फॉर्मूला होता है C A O H two, calcium hydroxide, ठीक है, सी ए ओ एच का होल राइस। और इसमें जो है क्या प्रवाहित करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड सी ओ टू प्रवाहित करते हैं। तो यहाँ पे बनता है कैल्शियम कार्बोनेट, साथ में जल बनता है, ठीक है, कैल्शियम कार्बोनेट और जल बनता है। कैल्शियम कार्बोनेट ये सफ़ेद रंग का होता है। जो संगमरमर होता है उसका फॉर्मूला भी यही होता है, जो अंडे का खोल होता है उसका भी फॉर्मूला यही होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, किसके निर्माण के कारण ऐसा होता है? तो कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट के कारण ऐसा होता है, इसी के कारण पानी का रंग दूधिया हो जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हम जो भोजन ग्रहण करते हैं उससे प्राप्त हुई कुछ ऊर्जा किसमें संग्रहित होती है? तो हम जो भोजन ग्रहण करते हैं, भोजन से ऊर्जा जो मिलती है वो किस रूप में मिलती है? ग्लूकोज के फॉर्म में मिलती है। तो ग्लूकोज ऊर्जा के रूप में यूज हो जाता है, जो ऊर्जा नहीं यूज हो पाती वो संग्रहित हो जाती है ग्लाइकोजन के रूप में। ग्लाइकोजन भी ग्लूकोज का ही एक प्रकार है, लेकिन ये जो है ग्लाइकोजन के रूप में संग्रहित होता है। और कहाँ पे संग्रहित होता है ये भी क्वेश्चन आता है। तो ये संग्रहित होता है किसमें? ये यकृत यानी कि लिवर में संग्रहित होता है, लिवर में संग्रहित होता है, ठीक है।
तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से उभयधर्मी प्रकृति का होता है, तो उभयधर्मी यानी कि एम्फोटेरिक, तो मैंने अभी आपको बताया था कि उभयधर्मी ऑक्साइड वह होती हैं जो अम्ल और क्षार दोनों से क्रिया कर लेती हैं। तो इसमें जो है जिंक ऑक्साइड होती है और इसके अलावा एल टू ओ थ्री यानी कि एल्यूमिनियम ऑक्साइड, ये जो है उभयधर्मी ऑक्साइड के उदाहरण होते हैं दोनों। तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक लेंस की शक्ति plus two point zero dioptre है, लेंस की किस्म और इसकी फोकल लंबाई क्या होगी? तो लेंस की शक्ति यानी कि पावर ऑफ लेंस, ये इसका फॉर्मूला होता है वन अपॉन एफ। एफ क्या है? फोकल लेंथ, फोकस दूरी, ठीक है। तो ये दिया गया है लेंस की शक्ति टू पॉइंट जीरो डायोप्टर है, इक्वल टू वन अपॉन एफ हो जाएगा। अगर हमें एफ निकालना है यहाँ से तो एफ इक्वल टू हो जाएगा वन अपॉन टू, पॉइंट लगा के जीरो लगाएंगे तो पॉइंट फाइव, ठीक है, जीरो पॉइंट फाइव ये आ जाएगा एफ का मान। तो यहाँ पे ये जो है कैसा लेंस होगा ये भी बताना है यहाँ पे। तो फोकल लेंथ जो है उत्तल लेंस की हमेशा पॉजिटिव में होती है और निगेटिव में होती है अवतल लेंस की। उत्तल लेंस जो होता है उसकी कैसी होती है? पॉजिटिव में होती है, और अवतल लेंस की अगर पूछा जाए तो फोकस दूरी हमेशा निगेटिव में होती है, ठीक है। और वो पावर से भी आप बता सकते हैं, जो उत्तल लेंस होता है उसका पावर जो है प्लस में होता है और अवतल लेंस का पावर जो है निगेटिव में होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये कौन सा लेंस है ये भी बताना था और उसकी फोकल लेंथ। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, उत्तल लेंस है ये और इसकी फोकल लेंथ क्या होगी? जीरो पॉइंट फाइव मीटर होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक आवर्त सारणी में तीसरे अवधि और अट्ठारहवें समूह में रखी गई नोबल गैस का नाम बताइए। तो अट्ठारहवां ग्रुप जो होता है इसमें जो है जो गैसें होती हैं उनको अक्रिय गैसें कहते हैं या इनर्ट गैसें कहते हैं और इनको नोबल गैसेस भी कहते हैं और इस ग्रुप को जीरो ग्रुप भी कहते हैं। तो इसमें कौन-कौन से तत्व होते हैं? तो इसमें जो है सबसे ऊपर होता है हीलियम, इसकी शॉर्टिक है वो आप याद कर लीजिए, हीना, नीना और करीना की जीरोक्स रानी, ठीक है। तो helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन, ये इतने तत्व होते हैं। तो यहाँ पे पूछा गया है अट्ठारहवें ग्रुप में तीसरे आवर्त में, ठीक है, तीसरी अवधि या तीसरे आवर्त में, तो पहले पीरियड में हीलियम होगा, दूसरे में नियॉन होगा और तीसरे में कौन होगा? ऑर्गन। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑर्गन। अगला क्वेश्चन है, एम्फीबियन पौधों को निम्न में से किस समूह में रखा गया है? तो एम्फीबियन इसका मतलब होता है उभयचर। उभयचर को इंग्लिश में क्या कहते हैं? एम्फीबियंस कहते हैं, ठीक है। तो उभयचर क्या होते हैं? ये पानी और ज़मीन दोनों में रह सकते हैं, ठीक है। तो पादप जगत के जो उभयचर होते हैं, ब्रायोफाइटा जो है पादप जगत के उभयचर कहलाते हैं। इनको पानी की भी ज़रूरत होती है और ये ज़मीन में भी उगते हैं, ठीक है। तो ज़मीन और पानी दोनों में रहते हैं, तो इसलिए इनको क्या कहते हैं? उभयचर कहते हैं पादप जगत का।
और इसमें जो है संवहन ऊतक नहीं पाया जाता, यानी कि जाइलम और फ्लोएम जो है इसमें नहीं पाया जाता है। ये सूक्ष्म आकार के पौधे होते हैं, इसमें फूल वगैरह भी नहीं होते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ब्रायोफाइटा। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा पदार्थ फ्लोरोसेंट ट्यूब में उपस्थित गैस की प्रकृति के आधार पर एक विशेष रंग के साथ चमकता है? तो फ्लोरोसेंट ट्यूब यानी कि ट्यूबलाइट, ट्यूबलाइट को ही क्या कहते हैं? Fluorescent tube. तो इसके अंदर क्या होता है? पारे की वाष्प भरी जाती है और कोई अक्रिय गैस भर देते हैं, जैसे कि नियॉन या ऑर्गन, ऐसी कोई अक्रिय गैस भर देते हैं। और जो अंदर की कोटिंग होती है, कांच वाली जो सतह होती है, उसके अंदर फास्फर की कोटिंग कर देते हैं अंदर की सतह पर। ठीक है, तो जब इसमें इलेक्ट्रिसिटी प्रवाहित की जाती है तो पारे की जो वाष्प होती है वो आयोनाइज्ड हो जाती है, आयनित हो जाती है। और जब आयोनाइज्ड हो जाती है तो उसको कहते हैं प्लाज्मा। कोई भी गैस जब आयोनाइज्ड हो जाती है उसको प्लाज्मा कहते हैं। और ये प्लाज्मा से जो किरणें निकलती हैं, अल्ट्रावायलेट किरणें होती हैं, और ये फास्फर की कोटिंग से टकराती हैं तो ये चमकती हैं। ठीक है, तो यहाँ पे यही पूछा गया है कि किसके कारण जो है चमकती है, तो प्लाज्मा के कारण चमकती है, तो उसी से हमें जो है प्रकाश मिलता है। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, प्लाज्मा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा लवण अम्लीय है? तो इनमें से कौन सा अम्लीय लवण है ये बताना है। तो जब अम्ल और क्षार की क्रिया होती है आपस में तो क्या बनता है? लवण बनता है और साथ में वाटर बनता है। ठीक है, साल्ट बनता है और वाटर बनता है अम्ल और क्षार को मिलाने से। अगर प्रबल अम्ल हो, प्रबल अम्ल और दुर्बल क्षार हो, प्रबल अम्ल और दुर्बल क्षार होता है तो इस क्रिया से जो लवण बनता है वो कैसा होता है? वो अम्लीय लवण होता है। वो लवण कैसा होता है? अम्लीय लवण होता है। और इसी का उल्टा कर देते हैं, अगर दुर्बल अम्ल हो और प्रबल क्षार हो तो जो लवण बनता है वो कैसा होता है? क्षारीय होता है। ठीक है, तो यहाँ पे बताना है कौन सा इसमें से अम्लीय लवण है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मैग्नीशियम सल्फेट। ठीक है, मैग्नीशियम ये क्षारीय होता है और इसकी क्रिया कराते हैं H two S O four, जो कि एक प्रबल अम्ल होता है, सल्फ्यूरिक एसिड, तो बनता है मैग्नीशियम सल्फेट। ठीक है, तो ये कैसा होता है? ये अम्लीय लवण होता है। तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूँ। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। और जो दोस्त नए हैं चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि अगला वीडियो अपलोड होते ही उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.